लोकसभा और निकाय चुनाव से पहले सपा ने उम्मीदवारों की लिस्ट कर ली तैयार, बस औपचारिक ऐलान का इंतजार। सपा और बीजेपी का होगा छावनी परिषद चुनाव में आमना सामना। सपा की तैयारी देख बीजेपी को आने लगा पसीना। सपा ने चुनावी रणनीति साझा करके किया हल्ला बोल, पार्टी ने कसी कमर तो फिर सकते में विरोधी। देखिए किस किस पर पार्टी लगाएगी दांव और क्या है विरोधियों को परास्त करने के लिए सपा की रणनीति। लोकसभा और निकाय चुनाव से पहले समाजवादी पार्टी ने उम्मीदवारों की लिस्ट भी तैयार कर ली है और सियासी मुकाबले में दो दो हाथ करने के लिए सपा तैयार है। समाजवादी पार्टी की तरफ से जब से सियासी रणनीति साझा की गई है तब से बीजेपी को पसीना आ रहा है। सपा ने साफ कर दिया है कि हर सीट पर उसके उम्मीदवार होंगे और मुकाबला सत्ताधारियों से होगा। प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम पटेल ने जब से इसके संकेत दिए हैं तब से सियासी हंगामा बरपा हुआ है। सपा ने जो लिस्ट तैयार की है बस उसके औपचारिक ऐलान का इंतजार है। दरअसल समाजवादी पार्टी ने छावनी परिषद चुनाव के लिए बीजेपी से दो दो हाथ करने के लिए सभी सीटों पर अपने समर्थित उम्मीदवार उतारने की तैयारी की है और सपा की इसी तैयारी ने सियासी पारा बढ़ा दिया है। दरअसल अब तक राजनीतिक गोलबंदी से दूर रहा छावनी परिषद चुनाव अब की बार सियासी पार्टियों की अखाड़े का केंद्र होगा। लखनऊ समेत देश भर में 30 अप्रैल को छावनी परिषद का चुनाव होगा। समाजवादी पार्टी UTTARPRADESH में आने वाली छावनियों में अपने समर्थित प्रत्याशी उतारेगी। सपा पहली बार छावनी परिषद चुनाव में हाथ आजमाने जा रही है। इससे पहले साल 2015 के छावनी परिषद चुनाव में बीजेपी ने अपने समर्थित उम्मीदवार चुनाव मैदान में उतारे थे। सपा के प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम पटेल ने लखनऊ, कानपुर, आगरा, प्रयागराज, वाराणसी, झांसी के बबीना, बरेली, मथुरा, मेरठ, शाहजहांपुर, फतेहगढ़ और अयोध्या छावनियों के सभी वार्डों में जिताऊ प्रत्याशियों का चयन कर उन्हें समर्थन देने का निर्देश दिया है। प्रदेश अध्यक्ष ने छावनी परिषद चुनाव की तैयारियों में निवर्तमान नगर और जिला अध्यक्ष के अलावा पूर्व सांसद, विधायक, पूर्व विधायक, वर्तमान और पूर्व विधान परिषद सदस्य और प्रकोष्ठों के पदाधिकारियों को भी जिम्मेदारी सौंपी है। सपा महानगर के निवर्तमान अध्यक्ष सुशील दीक्षित का कहना है कि लखनऊ छावनी परिषद के सभी आठ वार्डों में पार्टी अपने समर्थित उम्मीदवार उतारेगी। जिताऊ और टिकाऊ प्रत्याशी का चयन एक स्क्रीनिंग कमेटी करेगी। कमेटी दो से तीन दिनों में अपनी बैठक बुलाएगी। साल 2015 के छावनी परिषद चुनाव में सभी आठ वार्डों में बीजेपी समर्थित उम्मीदवार चुनाव मैदान में उतरे थे। रक्षा मंत्रालय ने चुनाव चिन्ह कमल आवंटित नहीं किया था। ऐसे में बीजेपी समर्थित उम्मीदवार उस वक्त कैंची और अन्य चुनाव चिन्ह के साथ मैदान में थे। तत्कालीन बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर लक्ष्मीकांत वाजपेयी ने खुद चुनाव प्रचार की कमान संभाली थी। हालांकि सभी आठ सीटों पर उनके समर्थित उम्मीदवार नहीं जीत सके थे। चुनाव के बाद तीन निर्वाचित सदस्य बीजेपी में शामिल हो गए थे। अब एक बार फिर छावनी परिषद चुनावों की रणनीति सपा ने जैसे ही सार्वजनिक की है तब से सियासी हलचल देखने को मिल रही है। बीजेपी 2015 की तरह दोबारा ताल ठोकना चाहती है और सपा पहली बार मैदान में उतर रही है तो अपनी ताकत को साबित करना चाहती है। ऐसे में अब देखना यह है कि जब चुनाव होगा तो नतीजे किसके पक्ष में होंगे और किसके उम्मीदवार सबसे ज्यादा जीतेंगे। ब्यूरो रिपोर्ट, MEDIAHALCHAL.